इसमें पर्टिकुलर इसमें जनरल टम पहले हम जनरल टम टम लिखे भी दो दीशिवी दो गर देवे हैं यह आप ध्यान रखें कि बीच में हम जनरल में प्लस साइन रखते हैं अगर माइन शाइन create हुआ भी, तो वो y को दे देंगे, उसमें y negative बना के उसको second term रखेंगे, first term हम x रखेंगे, तो इसकी general term लिखेंगे, so t7, t7, t7 equals to, आप देंगे, यहां कभी भी जो value आती है, tr plus 1 आती है, तो यह जो general term है, वो tr plus 1 है, that term is tr plus 1, तो इस जगे मैं इसको पहले r plus 1 लिख दूँगा, और ncr लिखना होता है, n अमारे पास है, n की value, n already है मारे पास में, तो उसको 9cr लिखेंगे, this is 9cr, और r बनाने के लिए एक काम करूँगे, आप, t7 को तोड़ लोगे, 6 plus 1, 6 plus 1, जिससे हमें r की value मिल पाए, यह तो होता ही है, जो इस जगे की जो term होती है, उसको इस तरह से तोड़ना होता है, ठीक है, that is the tr plus 1, so that should be written as 6 plus 1, अब एक चीज़ देखे, 9c यहाँ पर r आएगा, ncr, r की जगे 6 हो चुगा, x to the power n-r, x वाला ही जगे 4x अपॉन 5 लिखा हुआ है, n-r, 9-r, r हमारा decide हो गया है, और y की जगे हम लिखेंगे 5 upon 2x, 5 upon 2x to the power r, और r 6 है, अब यह देखे, पूरी general term इसमें 7 term बन चुकी है, r plus 1 से उसको compare करा दिया है, यहाँ पे 6 plus 1 लिख दिया, ncr, x वाली जगे जो number लिखा था, पूरा लिख दिया, to the power n-r, और y वाली जगे, इस minus को इसके साथ रखा, वहला बीच में plus रखा, जनरल में जो हम plus रखते हैं, वही करना है, तो इसको minus की बनाके, इसको minus 5 by 2xy की तरह टीट होगा पूरा, और to the power r, और अब इसको value को solve करेंगे, यहाई से simplification करना चालो कर दे, short करना start कर दे, मैंने बताया था आपको, ncr equals to n minus r, एक और हम चीज़ जाते हैं, ncr equals to nc n minus r, तो यह इस particular formula का use तभी करना है, जब दोनो numbers में gap कम हो, और दोनो number बड़े-बड़े हो, वो number उसको छोटा कर देता है, कैसे देखें, 9c, n minus r, तो n वाली value 9 है, और r 6 है, यहाँ पर 9 minus 6 आएगा, means 3 आएगा, और इस पर आएगा 4x by 5 to the power 3, minus 1 की power 6 भी बनेगा, तो positive बन जाएगा, उसको मैं छोड़ देता हूँ, और बनेगा 5 to the power 6, 2 to the power 6, और रीचे आजाएगा x की power 6, यह सारी values इस तरह से open हो जाएगी, 9c3, 9c3 को open करने का short rick कल बताई थी, कि जितना भी जैसे 9 है, 9 से आपका क्या करेंगे, numerator में 3 step नीचे डाउन आ जाएगे, 9 के बाद में 3 step, 9, 8, 7, और नीचे क्या करें, जो 1, 3 लिखा है, इसका मतलब है, 1, 2, 3, 1 से start होते हुए नीचे 3 step आगे बढ़ाना है, denominator में, और numerator में, 9 से यह आपको नंबर बता रहा है कि कितने नंबर पीछे जाना है, ठीक है, इस में आ जाता है, 4 to the power 3 into x to the power 3 divided by 5 to the power 3 into 5 to the power 6, 2 to the power 6, x to the power 6, इस value को solve करना है, so this is 2 to the power 6 is equals to this one, यह पूरा cancel हो रहा है, 5 to the power 3 में यहाँ पे 5 to the power 3 बचेगी, so that is the 125, x to the power 3 नीचे बचेगा, so 1 upon x to the power 3 देख रहे है, और बाक्की जो नंबर से 6, यह नंबर कैंसल होगा 3 ताम्स, this is 4 times 12, 12 जा, and this is 12, 7, 14, 1, 7, 8, 84, इंटो इस जगे वैल्य पूरी 84 बन रही है, और यहाँ पे 125 बन रहा है, और देनामेंटर पूरा cancel हो चुका है, ठीक है, तो देके इसको मैं आगे पूरा solve नहीं कर रहा हूं, 125 इंटो 84 divided by x3, जो भी नंबर बनके आएगा, उस वैल्य को मैं डिरेक्ली लिख देंगे, राइट?